हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। आज सुबह का The Hindu का सेकंड एडिटोरियल पढ़ने वाले हैं, प्रिजर्विंग द प्रीशियस इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है ग्राउंड वाटर पे, यानी ज़मीन में कितना पानी है भारत के अंदर उसके लेवल पे, कैसे ये पानी इंप्रूव किया जा सकता है, इसके लेवल को ऊपर लाया जा सकता है। चलिए शुरू करते हैं अपने क्विज के साथ में। सात क्वेश्चंस आपके सामने हैं। इस आर्टिकल में ग्रामर, वोकेबलरी, कॉम्प्रिहेंशन हर चीज़ आपकी टेस्ट होगी इस क्विज के जरिए। तो मन से सीखो और सात में से सात मार्क्स लो। सॉल्यूशंस क्लास के लास्ट में करवाता हूँ क्विज के। आइए क्लास को शुरू करते हैं। ऑलराइट, करें जी preserving the precious on ground water use. देखिए, प्रिजर्व करने का मतलब होता है किसी चीज़ को बचाना, सेव करना, किसी चीज़ को कंजर्व करना। और प्रीशियस का मतलब होता है ऐसी चीज़ जो कीमती हो। कह रहा जी हमें कीमती चीज़ों को प्रिजर्व करना है, ऐसी चीज़ें जिनके बिना हमारा काम नहीं चलेगा, लाइफ जो है आगे बढ़ नहीं सकती, उनको प्रिजर्व या कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है। और बात यहाँ पे हो रही है ग्राउंड वाटर के यूज़ की, किस तरीके से हम यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं ग्राउंड के वाटर को, ज़मीन से निकलने वाले पानी को। चलिए हम इन दोनों वर्ड्स पर नजर डालेंगे, प्रिजर्विंग और प्रीशियस पे। यहाँ पे द प्रीशियस लिखा हुआ है, प्रीशियस एक एडजेक्टिव है, प्रीशियस का मतलब होता है वैल्यूएबल, ऐसी चीज़ जो बहुत कीमती हो, जिसकी वैल्यू करना ज़रूरी हो। द लगा के हमने द प्रीशियस लिखा, इसको बना दिया कॉमन प्लूरल नाउन। अब द प्रीशियस का मतलब पता क्या है? सभी की सभी वैल्यूएबल थिंग्स। जब भी किसी एडजेक्टिव के आगे द लगा दिया जाए और उसके आगे किसी दूसरे नाउन को ना लगाया जाए, तो उस केस में द प्लस में एडजेक्टिव दोनों कॉमन प्लूरल नाउन बनाते हैं। एक ऐसा नाउन बन जाता है ये एडजेक्टिव जिसकी प्लूरल वर्ब होगी और प्लूरल ही प्रोनाउन यूज होगा। जैसे द पुअर, सभी के सभी गरीब लोग, द रिच, सभी के सभी अमीर लोग, द प्रीशियस, सभी की सभी कीमती या वैल्यूएबल चीज़ें। तो इस कॉन्सेप्ट को हमेशा आपको दिमाग में रखना है। दूसरा जो आपने वर्ड देखा प्रिजर्व, प्रिजर्व का मतलब होता है सेव करना, कंजर्व करना, मेंटेन करना, किसी चीज़ को बचाना या बचाए रखना। अब प्रिजर्व वर्ब से एक बहुत अच्छा वन वर्ड बनता है प्रिजर्वेटिव। शायद आप लोगों को आता होगा प्रिजर्वेटिव। प्रिजर्वेटिव एक ऐसा केमिकल होता है, is a chemical, a chemical used to, used to preserve things. जैसे कभी-कभी आप देखोगे, अ, कोई भी खाने पीने की जो बॉटल चीज़ है, जैसे कोई, कोई सॉफ्ट ड्रिंक है, कोई हार्ड ड्रिंक है, या कोई खाने की चीज़ है जो पैकेट में आती है, उसमें पीछे लिखा होगा प्रिजर्वेटिव्स। इस, इस केमिकल को इस फूड प्रोडक्ट में डाला गया है ताकि इसको सड़ने से बचाया जा सके। तो किसी भी चीज़ को प्रिजर्व करने के लिए, सड़ने से बचाने के लिए हम प्रिजर्वेटिव नाम के केमिकल का यूज़ करते हैं। अब एक और वन वर्ड बनता है इसी चीज़ पे, ऐसी खाने की चीज़ें जो शॉर्ट पीरियड में ही सड़ जाती हैं, ऐसी खाने की चीज़ें ईटेबल्स जो बहुत ही थोड़े से वक्त में स्पॉइल्ड हो जाते हैं, सड़ जाते हैं, उनके लिए कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं इंग्लिश में?
चलो यहाँ लिख देता हूँ मैं, इसके लिए सर वन वर्ड यूज होता है पेरिशेबल। जैसे दूध है, फल सब्जियां हैं, मांस मछली है, इन सबको आपको दो चार घंटे के अंदर अगर आपने फ्रिज में नहीं रखा खराब हो जाएंगे, है ना। चार छः घंटे आठ दस घंटे में ये चीज़ें स्पॉइल हो जाती हैं। तो ये सारे वर्ड्स जो जुड़े हुए हैं प्रिजर्व से, वन वर्ड्स मैंने आपको एक साथ करवा दिए हैं। दिमाग के एक कोने में इनको रखना है ताकि इन तीनों वर्ड्स को जब भी पढ़ो एक साथ में रिवाइज कर सको। प्रिजर्व एक वर्ब है, प्रिजर्वेटिव एक केमिकल है और पेरिशेबल एक ऐसी चीज़ होती है जिसको प्रिजर्व करना पड़ता है, नहीं तो वो थोड़ी देर में सड़ जाती है खाने की चीज़। चलिए अब आगे बढ़ते हैं टाइटल पैराग्राफ पे। ये सब चीज़ें मैं आपसे क्विज में पूछूंगा लास्ट में, है ना। टाइटल पैराग्राफ में कह रहा है जी, water consumption of ground water must be disincentivized. कह रहे जी वाटर वेस्टफुल कंजम्पशन जो है, वेस्टफुल मतलब वेस्टेज भरा, ऐसी चीज़ जिसमें आप बर्बादी करते हो, तो बर्बादी भरा उपयोग जो है ग्राउंड के वाटर का, ज़मीनी पानी का, इसको डिसइंसेंटिवाइज किया जाना चाहिए। पैसिव वॉइस लगा करके इस चीज़ को डिस्करेज किया जाना चाहिए। डिसइंसेंटिवाइज करना, किसी चीज़ को डिस्करेज करना, किसी चीज़ को डिसहार्टन करना, है ना। तो इसको प्रमोट मत करो, इसको जितना हो सके लोगों को डराओ, समझाओ, ताकि वो पानी को बर्बाद करना बंद करें। वेस्टफुल कंजम्पशन यानी बर्बादी भरा उपयोग, ये आपका सब्जेक्ट है। इसकी वर्ब है मस्ट बी डिसइंसेंटिवाइज्ड, मॉडल प्लस में बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में यूज हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं, इस आर्टिकल की सारी वोकेबलरी मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ सकें। और उसी के साथ में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, एसएससी, बैंकिंग, यूपीएससी की, और अगर इंग्लिश में स्ट्रगल कर रहे हो तो अपनी ऐप को डाउनलोड करें। आपकी अपनी ऐप है Yet Your English Tutor. इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक रखा है। ऐप पे आपको कोर्सेज मिलेंगे राइटिंग का, बैंकिंग का और एसएससी का। राइटिंग कोर्स में आपको लिखना सिखाया गया बिल्कुल बेसिक से साठ से अस्सी आवर्स के अंदर। थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल इसमें दोनों इंक्लूडेड है। इस कोड के साथ में फोर एटी फाइव में कोर्स आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट वीक से प्रोबेबली इसके दाम बढ़ेंगे, जो लोग लेना चाहते हैं एनरोल कर सकते हैं। सेकंड कोर्स है आपको मिलेगा बैंकिंग का, जिसमें बैंकिंग के सारे वैरायटी के क्वेश्चंस को आपको यहाँ पे तैयार करवाया जाता है सही अप्रोच के साथ में। अराउंड हंड्रेड प्लस आवर्स का कंटेंट है, एक साल की वैलिडिटी है, इसका भी फायदा आप ले सकते हैं। इसी तरीके से एसएससी के कोर्स में एसएससी के सभी एग्जाम्स का प्रीलिम्स और मेंस आपको तैयार करवाया जाता है। एक एक वैरायटी के क्वेश्चन को डिटेल्ड अप्रोच के साथ में करना सिखाया जाता है। कोर्सेज से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये टीम का नंबर है, आप इस पर व्हाट्सअप करके टीम से बात कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में रखा हुआ है। चलो जी, आज शुरू करेंगे रिप्लेनिश से। रिप्लेनिश एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को रिफिल करना। जैसे आपने पानी लिया, गिलास भरा और पानी पिया, आधा गिलास पी लिया। अब आधा गिलास जो आपने छोड़ा है ना, उसमें फिर से पानी डाल दोगे और उसको फिर से भर दोगे तो आप अपने गिलास को रिप्लेनिश कर रहे हो। जैसे आपकी सैलरी आई सौ रुपये, आपने पचास रुपये खर्चा कर दिया, चालीस रुपये, अब जो चालीस या साठ रुपये पीछे बची है, अब उस सैलरी में जब और सैलरी आएगी अगले महीने तो उस सैलरी को रिप्लेनिश कर देगी। किसी चीज़ के लेवल को फिर से पुराने जैसा करना, रिफिल या रिस्टोर करना कहलाता है रिप्लेनिश करना।
A good night sleep will replenish your energy levels. रात की एक अच्छी नींद आपके एनर्जी के लेवल को भरपूर कर देगी, रिस्टोर या रिफिल रिप्लेनिश कर सकती है। इसको रिफ्रेश, रीस्टॉक या टॉपअप भी बोलते हैं। ये वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। अब ये कोई ऐसा वर्ड नहीं है जो आपको रटना पड़े। अपनी रूटीन की लाइफ में रिप्लेनिश वर्ड को यूज़ किया करो। जब भी किसी चीज़ को फिर से भर रहे हो, है ना, रिचार्ज कर रहे हो, तो आप उसको रिप्लेनिश नाम के वर्ड से यूज़ करो। चलो नेक्स्ट वर्ड है इंटीग्रल। इंटीग्रल का मतलब होता है इनसेपरेबल, ऐसी चीज़ जिसको सेपरेट ना किया जा सके, जो दूसरी चीज़ के अंदर ही बसी हो। जैसे आ, हमारी जो व्हीकल्स हैं, कारें हैं, और एनर्जी के लिए जो सोर्स है उन कारों का, इलेक्ट्रिसिटी, डीजल, पेट्रोल, तो ये पेट्रोल, डीजल और ये सब चीज़ें कारों का इंटीग्रल पार्ट है। आ रही है बात समझ में? इनके बिना कारें कभी भी नहीं चलेंगी जब तक उसमें कुछ एनर्जी का सोर्स आप नहीं डालोगे, है ना। तो इस तरीके से आप कुछ भी इनसेपरेबल जब हो दूसरे के साथ में तो इंटीग्रल वर्ड को यूज करके बता सकते हो। Risk is integral in stock markets. Risk अंतर्निहित है, एक इनसेपरेबल पार्ट है स्टॉक मार्केट्स का। पैसा लगाओगे, रिटर्न कमाओगे तो रिस्क तो वहां पे होगा ही होगा। इंटीग्रल के सिनोनिम होते हैं इनहेरेंट, इमानेंट, इननेट। आज आप इनहेरेंट नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। चलिए अगला वर्ड है परफंक्टरी। बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये एक वन वर्ड होता है, ऐसी चीज़ के लिए जो जल्दबाजी में किया जाए। परफंक्टरी वो काम होगा जिसमें आपने अटेंशन को डिटेल नहीं दिया है, बस ऊपरी तरीके से, सरसरी तरीके से किसी काम को करने की कोशिश की है। परफंक्टरी को कर्सरी भी बोलते हैं, सुपरफिशियल भी बोलते हैं। ये वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। Careless people often work in perfunctory manner. लापरवाह लोग अक्सर परफंक्टरी मैनर में काम करते हैं, इस तरीके से काम करते हैं जिसमें कुछ भी परफेक्ट नहीं होता, कैजुअल और हेस्टी होता है, जल्दबाजी भरे अंदाज में सारा काम किया जाता है, ठीक है ना। तो सतही दौर का काम होता है परफंक्टरी। चलिए अगला वर्ड है कंसेंसस। कंसेंसस बना है कंसेंट से। कंसेंट मतलब किसी की रजामंदी, कंसेंसस होता है सभी की रजामंदी, अग्रीमेंट ऑफ या agreement between all stakeholders on some point. इसको हिंदी में क्या बोलते हैं कंसेंसस को? आ, चलो याद नहीं आ रहा अभी मुझे, है ना, इसके लिए प्रॉपर वर्ड। कंसेंसस में सभी की आम सहमति होती है, सभी की राय मिली होती है, कंसेंसस कहलाता है। Even after thirteen rounds of discussions no consensus could be reached between India and China on the border issue. तेरह राउंड्स की डिस्कशन के बाद भी कोई कंसेंसस, कोई भी सहमति नहीं बन पाई, रीच कर पाई इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर के मामले को लेकर के। इसके लिए यूनानिमिटी भी एक बहुत अच्छा वर्ड है, इसको ब्रेक करके मैं आपको हर बार बताता हूँ। यूनो मतलब वन, एनिमिटी मतलब एनिमस, एनिमस मतलब माइंड और हार्ट। जब पाँच दस लोग बैठे हैं और उनका दिमाग और दिल मिल रहा है किसी बात पे, तो वो कंसेंसस ही है, उसी को ही यूनानिमिटी भी बोल देते हैं, सभी की सहमति को। ब्रेक किया ना इस वर्ड को, यूनो प्लस में एनिमस। चलिए आज का लास्ट वर्ड है बेलिजरेंट। बेलिजरेंट का मतलब होता है लड़ाकू।
कुछ लोग होते हैं ना लड़ाकू विमान, हाईली एग्रेसिव, इसको बेलिकोज, होस्टाइल, वायलेंट, एंटोगनिस्टिक भी बोलते हैं। कंटेंशियस भी इसका झगड़ालू का सिनोनिम है। बेलिजेंट मतलब झगड़ालू या highly aggressive. A belligerent crowd of thousands stopped several trains in agitation. एक लड़ाकू सी भीड़ ने रोक दिया, स्टॉप कर दिया हजारों की, और किसको स्टॉप कर दिया? कई सारी ट्रेन्स को एजिटेशन के दौरान धरना प्रदर्शन करते हुए। आगे बात समझ में? अब इसका जो सिनोनिम देख रहे हो ना कंटेंशियस, इसको आर्टिकल में देखेंगे। बस एक चीज़ मैं आपको अभी बता देता हूँ, कंटेंशियस का एक मीनिंग तो ये है ही लड़ाकू, लेकिन इसका एक और मीनिंग भी होता है, कंट्रोवर्शियल। ऐसी चीज़ जिस पे कंटेंशन हो, जिस पे झगड़ा हो, उसको भी कंटेंशियस बोलते हैं, यानी कि कंट्रोवर्शियल चीज़ को। और ऐसी चीज़ जो झगड़ालू हो, खुद ही सबसे झगड़ा करे, लड़ाकू विमान हो, बेलिजरेंट हो, उसको भी कंटेंशियस बोलते हैं। तो आज इसका ये वाला मीनिंग यूज नहीं हुआ, लेकिन ये वर्ड आर्टिकल में आया है अपने सेकंड वाले मीनिंग के साथ में, जिसका मतलब होता है कंट्रोवर्शियल। चलिए पांच वर्ड्स हैं, डिटेल में करवाए हैं। अब आर्टिकल जब पढ़ोगे तो रिवाइज करते रहना। एक समरी आपको देंगे आर्टिकल की, किस बारे में लिखा गया पता लगे। देखो समरी ये है कि सभी हम लोग पीते हैं ग्राउंड वाटर, जो कि होता है जमीन के नीचे। आप कुएं से, ट्यूबवेल से पानी निकालते हो ना, ग्राउंड वाटर। ग्राउंड वाटर ही जीवन है। ये मीठा पानी ना हो तो कोई भी इंसान जी नहीं पाएगा। समंदर का पानी पी करके नहीं जिया जा सकता। अब ग्राउंड वाटर की एक समस्या है कि ये है लिमिटेड। अगर आप इसको पीते जाओगे ना तो ये नीचे नीचे जाएगा और एक दिन खत्म हो जाएगा। और इसको लिमिटेड जो ग्राउंड वाटर है रिप्लेनिश करने का सोर्स होता है बरसात, रेन। तो बरसातों के वक्त कुओं के जरिए ये पानी वापस ज़मीन में जाता है और बाद में हम इसको खींच करके पीने लगते हैं। अभी पिछले कुछ सालों से पता लगा कि ग्राउंड वाटर की सिचुएशन इंडिया में इंप्रूव हो रही है। जितना पानी बरसातों के जरिए ज़मीन में जाता है उससे कम पानी हम ज़मीन से निकालते हैं। तो ओवरऑल हमारा ग्राउंड वाटर का लेवल थोड़ा थोड़ा बढ़ता जा रहा है। हमारा आर्टिकल कर रहा है कि इट इज़ गुड न्यूज़, लेकिन ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है कि ज़्यादा फर्क दोनों में नहीं है। अभी भी बहुत सारे गलत काम हम करते हैं जिससे पानी का बर्बादी हो रही है। रिप्लेनिशमेंट इज़ नॉट समथिंग कि आप उसके ऊपर खुश हो जाओ। आने वाले वक्त में कुछ और आपको स्टेप्स लेने होंगे ग्राउंड वाटर को अच्छे से प्रिजर्व करने के लिए। सजेस्टिव टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है, एडवाइस कर रहा है सरकार और लोगों को। चलिए अब शुरू करते हैं। इंटरेस्टिंग आर्टिकल है आज का। आज कह रहा है जी आर्टिकल में, the ministry of water resources recently made public a report that gives a snapshot of India's ground water situation. कह रहा है जो ये मिनिस्ट्री है, कौन सी मिनिस्ट्री भाई? वाटर रिसोर्सेज की, जल संसाधन की। हमारा जो जल संसाधन मंत्रालय है, कह रहा है इसने रिसेंटली मेक किया पब्लिक। मेक पब्लिक एक फ्रेज होता है, इसका मतलब होता है सबके सामने किसी चीज़ को रखना, किसी चीज़ को अखबार में, न्यूज़पेपर में, मैगजीन में, टीवी में चलवा देना। तो कह रहे हमारे इस मंत्रालय ने इस चीज़ को छपवा दिया है अखबारों में, मेक पब्लिक कर दिया है, सबको बता दिया है। और किसको? एक रिपोर्ट को। और कौन सी रिपोर्ट? जो देती है दैट गिव्स। और क्या देती है? एक स्नैपशॉट को देती है, एक पिक्चर को देती है। और ये पिक्चर किसकी? इंडिया के ग्राउंड वाटर की सिचुएशन की, इंडिया में ज़मीन के नीचे बसे हुए पानी की जो अवस्था है, सिचुएशन है उसकी।
बिल्कुल सिंपल सेंटेंस है, ब्रेक करके आपको बता दिया है। मिनिस्ट्री की वर्ब है मेड, सब्जेक्ट एक्चुअल में पूरी मिनिस्ट्री है आपकी, जो कि एक क्या है, ये मिनिस्ट्री है एक प्रॉपर नाउन, सरकारी मिनिस्ट्री है इसलिए आगे द भी लगा हुआ है। मिनिस्ट्री का पहला अक्षर आपने बड़ा रखा है, एम बड़ा है, डब्ल्यू बड़ा है, आर बड़ा है, ओ का ऑफ छोटा है क्योंकि यहाँ पे एक प्रेपोजिशन इस्तेमाल की गई है, प्रेपोजिशन को कभी भी कैपिटलाइज नहीं किया जाता, ठीक है। तो सरकारी मिनिस्ट्री आपका सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब है मेड। मेड पब्लिक एक्चुअल में पूरी वर्ब बोल सकते हैं, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को सबके सामने रखना। दैट आया रिपोर्ट के लिए, रिपोर्ट सिंगुलर है इसीलिए दैट की वर्ब भी सिंगुलर है, दैट गिव्स। स्नैपशॉट का मतलब होता है तस्वीर, पिक्चर, किसी भी चीज़ का इलस्ट्रेशन। चलिए और आगे बढ़ते हैं, क्या हुआ, कह रहे जी on the surface there is good news, the total annual ground water storage defined as the ground water stored for the entire country is 437.60 billion cubic meters or BCM, out of which the, the quantity extracted was 239.16 BCM. कह रहे जी सरफेस से अगर देखा जाए, ऑन द सरफेस, एक आपको एडवर्ब करवाई हुई मैंने on the face of it, इसका मतलब होता है जाहिर तौर पे या ऊपर ऊपर से देखने में, बस वही है ऑन द सरफेस। कह रहा है अगर जाहिर तौर पे देखा जाए, ऊपर ऊपर से देखा जाए, पूरी रिपोर्ट ना भी पढ़ी जाए, तो कह रहा है एक अच्छी न्यूज़ तो हमारे पास है, देयर इज गुड न्यूज़। क्या अच्छी न्यूज़ है ये बता रहा है कॉलम लगा के। जो टोटल ग्राउंड वाटर की स्टोरेज है, जो टोटल हमारा ग्राउंड वाटर का रिचार्ज है, है ना, रिप्लेनिशमेंट है, जिसको डिफाइन किया गया है, परिभाषित किया गया है ग्राउंड वाटर स्टोर्ड, कितना ग्राउंड वाटर स्टोर होता है। कह रहा है और किसके लिए, पूरे देश के लिए, फॉर द एंटायर कंट्री। कह रहा है ये जो रिचार्ज है ना, रिफिल है, ये इस साल रहा चार सौ सैंतीस पॉइंट छः जीरो बिलियन क्यूबिक सेंटीमीटर्स या बी सी एम। कह रहे जिसमें से, आउट ऑफ विच, जिसमें से जो क्वांटिटी, जो मात्रा हमने एक्सट्रैक्ट किया, क्वांटिटी एक्सट्रैक्टेड, मात्रा जो हमने बाहर निकाली, एक्सट्रैक्ट की, ड्रॉ आउट की, कह रहे वो क्वांटिटी थी 239.16 बी सी एम। तो इतना पानी बरसात से ज़मीन में गया और इसमें से इतना हमने निकाला। आ रही बात समझ में? तो इससे हमें बहुत फ़ायदा मिल रहा है, ओवरऑल पानी का जो है स्तर बढ़ता जा रहा है। चलो अब सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखेंगे। न्यूज़ की वर्ब है is, total amount of ground water जो रिचार्ज है इसकी वर्ब है इज, क्वांटिटी की वर्ब है वॉज। एक्सट्रैक्ट करना मतलब बाहर निकालना, जमीन में से पानी निकाल रहे हो तो पानी को एक्सट्रैक्ट कर रहे हो। आ रही बात समझ में? किसी चीज़ को जहां पे वो पड़ी है उससे अलग करना, बाहर निकालना, ड्रॉ आउट करना, एक्सट्रैक्ट करना कहलाता है। चलो अब मेरा आपसे एक सवाल है यहाँ पे, और बड़ा बेसिक सा सवाल है, मुझे लगता है आप में से एटलीस्ट 50% लोग इसको आंसर कर पाएंगे। देखो न्यूज़ तो यहाँ पे एक ही थी और न्यूज़ ये थी कि ऐसे ऐसे हो गया, फिर भी हमने अ गुड न्यूज़ नहीं लिखा। भाई ऐसी कौन सी मजबूरी आन पड़ी, एक ही न्यूज़ थी उसको बताने के लिए अ गुड न्यूज़ नहीं लिख पाए। अरे भाई एक न्यूज़ है ना, अगर एक एप्पल होता तो एन एप्पल लिखते हो ना, अगर बहुत सारे हो तो एन को निकाल देते हो। तो जब न्यूज़ भी एक ही है तो अ गुड न्यूज़ ना लिखने का क्या रीज़न है? जिनको आता है कमेंट्स में डालना है और जिनको नहीं आता क्लास में रेगुलर रहना है। ये सब कॉन्सेप्ट्स हम हफ्ते में दो बार डिस्कस करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, डालना कमेंट्स में आना चाहिए आपको अगर आप क्लास अटेंड करते हो अच्छे से। आगे कह रहा है जी, a similar assessment in 2020 found that the annual ground water recharge was 436 BCM and extraction was 245 BCM। कह रहा है एक ऐसा ही असेसमेंट हुआ था, सिमिलर मतलब ऐसा ही, बिल्कुल इसके जैसा, असेसमेंट मतलब जायजा, किसी चीज़ का इवेल्युएशन। कह रहा है ऐसा ही एक जायजा लिया गया था 2020 में, उस जायजे में ऐसा पाया गया, इसने ऐसा पाया, फाउंड किया। क्या पाया भाई? दैट वो ये कि हर साल जो ग्राउंड वाटर का रिचार्ज है, जितना ग्राउंड वाटर में पानी जाता है, पानी जो है ग्राउंड में जाता है, वो था 436 BCM 2020 के अंदर, और जो एक्सट्रैक्शन था वो था 245 BCM। आगे बात समझ में? तो ये सिर्फ इसी साल नहीं हो रहा, ये पिछले कई सालों से हो रहा है। पानी हम निकालते कम है, बरसात के जरिए जमीन में जाता जाता है। तो पिछली बार वाली में ये बताया गया। आ गया सेंटेंस समझ में? असेसमेंट की वर्ब है फाउंड, रिचार्ज की वर्ब है वॉज, एक्सट्रैक्शन की वर्ब है वॉज। वॉज को दूसरी बार नहीं लिखा गया है क्योंकि एंड लगा है, नया सब्जेक्ट आया है, वॉज यहाँ पे भी वही वर्ब है, कॉमन वर्ब है, इसलिए दूसरी बार ओमिट कर दिया है ना। Recharge was 466 BCM, extraction was 245 BCM। चलो और आगे बढ़ते हैं, और क्या कह रहा है जी? कह रहा है जी the 2022 assessment suggest that ground water extraction is the lowest since 2004 when it was 231 BCM। कह रहे जी 2022 का जो जायजा है इस साल का, ये इस बात को सजेस्ट या हिंट करता है दैट वो ये कि ग्राउंड से वाटर निकालने का जो काम है, ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन जो है वो लोएस्ट है, सबसे कम है 2004 के बाद से। अच्छा 2004 में क्या हुआ था? कह रहे जब ये 2004 में था 231 BCM, तो हम 2004 से 2022 में ऑलमोस्ट उन्हीं लेवल्स पे आ गए हैं, ग्राउंड वाटर को अच्छे से यूज कर रहे हैं। समझ में आ गया सेंटेंस ना? असेसमेंट की वर्ब है सजेस्ट 2022 वाले की, एक्सट्रैक्शन की वर्ब है इज, इट की वर्ब है वॉज। अच्छा और क्या हुआ? कह रहे जी decrease in ground water extraction may indicate better water management, semicolon. कह रहे जी हम देख रहे हैं एक डिक्रीज, एक कमी को, और किसमें? ग्राउंड से वाटर के एक्सट्रैक्शन में, जमीनी पानी के निकासी में। कह रहा है ये जो डिक्रीज है ना, ये जो कमी है, ये हो सकता है इंडिकेट कर दे, इस चीज़ की तरफ कर दे इशारा, और किस चीज़ की तरफ? अच्छे तरीके से और बेहतर बनाए गए वाटर मैनेजमेंट को। कह रहे कॉमा लगा के सेमीकोलम, हुआ ये एक्चुअल में कि however the report called the National Compilation on Dynamic Ground Water Resources of India itself says that the improvement is only marginal. कह रहे लेकिन बात ये है कि जो रिपोर्ट है ना, ये जो कहलाई जाती है, कॉल की जाती है, ये बड़ा सा नाम, कह रहे जो रिपोर्ट है ना, ये पूरे नाम वाली, ये रिपोर्ट खुद ही ये कहती है दैट वो ये कि जो भी सुधार हुआ है वो सिर्फ मार्जिनल है, वो ना के बराबर है।
तो रिपोर्ट तो खुद ही कह रही है कि ये सुधार ज़्यादा मत समझो आप, हमने बहुत पानी कम घुमा दिया है पुराने टाइम में, तो जो भी ये थोड़ा बहुत आप सौ डेढ़ सौ बी सी एम कमाते हो ना हर साल पानी, ये ज़्यादा नहीं है, इट इज़ मार्जिनल। कह रहा है और क्या हुआ, मार्जिनल मतलब जो ज़्यादा ना हो, जो बहुत कम हो, इनसिग्निफिकेंट हो, ट्रिवियल हो। कह रहा है and may be explained by natural conditions and changes in methodology that the Central Ground Water Board and states which conduct the survey adopt. कह रहा है और दूसरी चीज़ ये है कि ये जो इम्प्रूवमेंट है, एक तो मार्जिनल है, ना के बराबर है, और दूसरी चीज़ ये है एंड कि ये हो सकता है एक्सप्लेन कर सके, इसको समझाया जा सके नेचुरल कंडीशंस के द्वारा और उन बदलावों के द्वारा, चेंजेस के द्वारा जो आए हैं उस तरीके में, मेथोडोलॉजी में। मेथोडोलॉजी का मतलब होता है किसी काम को करने का ऑफिशियल तरीका। कह रहे वो मेथोडोलॉजी जिसको हमारी सरकार की ये संस्था सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड और हमारी जो स्टेट्स हैं, हमारे जो राज्य हैं, जो कंडक्ट करते हैं सर्वे को अडॉप्ट करते हैं। आगे बात समझ में? तो रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है, रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है कि ये इंप्रूवमेंट ज़्यादा नहीं है और हो सकता है आप इसको नेचुरल कंडीशन और ग्लोबल वार्मिंग से देख करके देखो, और साथ में ये भी देखो कि वो मेथोडोलॉजी जो कि स्टेट और सेंटर की इस एजेंसी ने लगाया है वो कैसी मेथोडोलॉजी अडॉप्ट की जाती है। इन सब चीज़ों के ऊपर देखने के बाद ही कुछ राय बनाओ कि पानी कम है या पानी ज़्यादा है। आगे बात समझ में? चलो सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखेंगे। इंक्रीज की वर्ब है मे इंडिकेट, रिपोर्ट की वर्ब है सेज, इंप्रूवमेंट की वर्ब है is, improvement is only marginal. Marginal का मतलब है जो इनसिग्निफिकेंट हो, जो बहुत ज़्यादा ना हो, जो अनइम्पॉर्टेंट हो अपनी क्वांटिटी में। अच्छा, इंप्रूवमेंट की दूसरी वर्ब है मे बी एक्सप्लेन्ड। इंप्रूवमेंट ना के बराबर है और इंप्रूवमेंट एक्सप्लेन की जा सकती है। Both these verbs are attached with conjunction and. अच्छा, और कुछ देखने वाला इसमें है? हाँ, आगे और भी सेंटेंस है। और स्टेट्स और बोर्ड की वर्ब है अडॉप्ट, वो मेथोडोलॉजी जो कि ये बोर्ड और स्टेट्स अडॉप्ट करते हैं, जिस तरीके से इस पूरी कैलकुलेशन को ये करते हैं। विच की वर्ब है कंडक्ट, विच आया है मेथोडोलॉजी के लिए। लंबे सेंटेंसेस ऐसे ही होते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, ब्रेक करके छोटा छोटा करके इनको पढ़ो। देखो सेंटेंस कितना लंबा था, इतना लंबा सेंटेंस था। चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये सबसे लंबा और सबसे मुश्किल सेंटेंस यही था इस पूरे आर्टिकल का। आगे कह रहा है जी, in fact the number of ground water blocks और wells used for estimation were more than those in previous years, and it turns out that the percentage of blocks where groundwater was critically low was around 14% और roughly similar to that in previous years. करे जी, सच बात तो ये है इनफैक्ट। अच्छा, कौन सी बात सच है भाई? बात ये सच है कि जो नंबर है, जो आंकड़ा है ग्राउंड वाटर ब्लॉक्स का, ये ग्राउंड वाटर ब्लॉक्स क्या हैं, जिनको और आप वेल्स भी बोल सकते हैं, कुआं भी बोल सकते हैं। तो कह रहे हैं कुओं की जो संख्या है और वो कुएं जो यूज़ किए जाते हैं इस पूरे जायजे के लिए, एस्टिमेशन के लिए, कह रहे हैं वो कुएं जो थे ना उनकी जो संख्या थी वो मोर देन थी, और किससे मुकाबले, उसके मुकाबले जो पिछले सालों में रही है, more than those in previous years. कह रहे एंड ये देखा भी पाया गया है, टर्न आउट भी हुआ है, ये निकल करके भी आया है, और वो ये निकल करके आया दैट कि जो परसेंटेज है, जो प्रतिशतता है इन कुओं की, इन ब्लॉक्स की, जहाँ पे ग्राउंड वाटर, जहाँ पे ज़मीनी पानी क्रिटिकली लो लेवल पे है, बहुत ही कम है, बहुत ही नीचे चला गया है। कह रहे ये परसेंटेज जो थी ना लगभग चौदह परसेंट थी, या मोटे तौर पे रफली बिल्कुल सिमिलर टू थी, बिल्कुल बराबर थी उस परसेंटेज के दैट के जो पिछले सालों में रही है। सेंटेंस लंबा है लेकिन आसान है, है ना। सच में ये हुआ है, नंबर जो है वो दुगने हैं या ज़्यादा हैं, और ये निकल करके आया है कि वो आंकड़ा जो कि critically low ground water well का है, कुएं का है, वो आंकड़ा भी उतना ही है जितना पहले हुआ करता था। अब स्ट्रक्चर में देख लो, नंबर की वर्ब है वर, इट की वर्ब है टर्न्स आउट, परसेंटेज की वर्ब है वॉज, ग्राउंड वाटर की वर्ब है वॉज। अब देखो ये सेंटेंस की स्ट्रक्चर आपने देख ली, ये दैट दोज वाला कॉन्सेप्ट मैं भी करवा देता हूँ, ये आपको ऑलरेडी आता है, लेकिन इस सेंटेंस में दो एरर्स पड़ी हुई हैं। मैं अभी यहीं पे पॉज कर रहा हूँ पाँच दस सेकंड के लिए वीडियो को, आप भी पॉज कर दो। दो एरर्स इस सेंटेंस में रखी हुई हैं, इस आर्टिकल के राइटर ने कर दी है गलती से, आप ढूंढ के बताओ एसएससी बैंक के जो स्टूडेंट्स हैं। चलो कॉन्सेप्ट कर लें फटाफट से। चलो जी, कॉन्सेप्ट ये है, द नंबर जो द नंबर है इसके साथ में ऑफ आएगा और प्लूरल नाउन आएगा, लेकिन वर्ब आएगी सिंगुलर। लेकिन अ नंबर जो है, अ नंबर, इसके साथ में ऑफ प्लस प्लूरल नाउन आता है, लेकिन वर्ब आती है प्लूरल। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि द नंबर जो है ये बात करता है एक आंकड़े की, और ये खुद ही एक नाउन है। लेकिन जो अ नंबर ऑफ है ना, ये एक फ्रेज है इंग्लिश में जो कि एक एडजेक्टिवल फ्रेज है। अ नंबर ऑफ मतलब a lot of, a lot of मतलब बहुत सारे, और बहुत सारी चीज़ें तो प्लूरल होंगी लेकिन उनकी वर्ब भी प्लूरल होगी। A lot of boys, a lot of girls are coming, a lot of boys are playing, है ना। तो a number of, a lot of का सिनोनिम है, इसलिए प्लूरल नाउन के साथ में प्लूरल वर्ब लेता है। लेकिन द नंबर किसी का सिनोनिम नहीं है, ये एक सिंगुलर नाउन है, इसकी वर्ब सिंगुलर होती है, ऑफ के बाद में प्लूरल नाउन आता है। ऐसे इसको याद रखना है। तीसरा इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि कभी-कभी ना नंबर आएगा, ना द नंबर, ना अ नंबर। कभी-कभी आप देखोगे परसेंटेज, पोर्शन या प्रोपोर्शन। अगर इन तीनों वर्ड्स को देखो और इनके बाद में आप ऑफ के बाद में कोई नाउन या प्रोनाउन देखो, सिंगुलर या प्लूरल, तो जैसा वो नाउन होगा उसी हिसाब की उसकी वर्ब होगी। इन दोनों ने तो अपने फिक्स कर रखे हैं, इसकी सिंगुलर वर्ब, इसकी प्लूरल वर्ब, इसका कुछ फिक्स नहीं है। ये कहता है जी जो चीज़ मेरे बाद में आएगी ना, मैं तो उसके हिसाब से अपनी वर्ब ले लूँगा। अगर मेरे बाद में कोई काउंटेबल चीज़ आई जो प्लूरल हुई तो मैं प्लूरल वर्ब ले लूँगा, या कोई सिंगुलर चीज़ आई या अनकाउंटेबल चीज़ आई तो मैं सिंगुलर वर्ब ले लूँगा। तो इसका स्क्रीनशॉट लगा लो, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम्स में मिलेंगे। अब मैं इसको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, इन पे अप्लाई करके क्वेश्चंस पे। The number of Covid cases is या आर इंक्रीजिंग फास्ट। कोविड के केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, इंक्रीज फास्ट हो रहे हैं। मुझे बताओ द नंबर आ रहा है कि नहीं आ रहा?
सर बिल्कुल आ रहा है। ऑफ के बाद में प्लूरल नाउन आ रहा है कि नहीं आ रहा? सर बिल्कुल आ रहा है। तो द नंबर तो अपने आप में एक सिंगुलर नाउन है और द नंबर के साथ में सिंगुलर वर्ब आती है, तो इस केस में मैं इज लगा के आऊँगा, आर को कैंसिल करूँगा। आगे बात समझ में। सेकंड क्वेश्चन को देखो, a large number of COVID nineteen cases is या आर बीइंग रिपोर्टेड। एक बहुत बड़ी नंबर में, बहुत बड़ी मात्रा में कोविड के केसेस को रिपोर्ट किया जा रहा है। अब सीधे सीधे अ लार्ज नंबर ऑफ को आप अ लॉट ऑफ लिख दें। अ लार्ज नंबर है ना, तो अ लॉट ऑफ लिख दें। अब मुझे बताओ अ लॉट ऑफ केसेस के लिए कैसी वर्ब आएगी? इसके लिए आएगी सर प्लूरल वर्ब। तो a lot of cases are being reported आप ऐसा लिखोगे। तो लॉट ऑफ को मैं लिख रहा हूँ लार्ज नंबर ऑफ और बीच में वर्ब लगा रहा हूँ मैं प्लूरल, ठीक है। पहले वाले केस में वर्ब कैसी आई थी? पहले वाले केस में वर्ब आई थी सिंगुलर। अब इस फॉर्मूला पे किसी की गलती नहीं चाहिए मुझे एग्जाम के अंदर, अच्छे से आपने सीख लिया कब सिंगुलर कब प्लूरल वर्ब लगानी है। एक सेकेंड रुक जाओ, इसको थोड़ा सा अपने डार्क कर देते हैं। अब तीसरा देखो, the percentage of people dying of COVID nineteen is या वेरी आर वेरी हाई। वो प्रतिशतता जो लोगों की है जो कोविड से मर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा है, परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। तो परसेंटेज की, पोर्शन की, प्रपोर्शन की अपनी कोई वर्ब नहीं है। ऑफ के बाद में जो रखा है उसके हिसाब से वर्ब को चूज करना है। बाद में रखा गया है पीपल नाम का नाउन जो कि होता है प्लूरल, इसलिए इसकी वर्ब होगी प्लूरल, इस केस में लगेगी आर। आई बात समझ में? Percentage of people dying of COVID nineteen are very high. और अगले केस में देखो, a large proportion of an average workers income is या आर स्पेंड ऑन फूड। एक बहुत बड़ा प्रोपोर्शन या पोर्शन, जो एक बहुत बड़ा प्रोपोर्शन का मतलब होता है हिस्सा, है ना, परसेंटेज या हिस्सा एक ही बात है। तो एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है एक एवरेज काम करने वाली की इनकम का, वो स्पेंड होता है फूड पे। अब मुझे बताओ इनकम को काउंट कर सकते हो? इनकम अनकाउंटेबल होती है। इनकम को काउंट करने के लिए अलग से यूनिट चाहिए होती है, जैसे रुपया, डॉलर। तो हर वो चीज़ जिसको अलग से यूनिट चाहिए हो वो क्या कहलाती है? अनकाउंटेबल। अगर अनकाउंटेबल ना होती तो सीधे ही काउंट कर लेते, पाँच इनकम, दो इनकम, दस इनकम, ऐसा नहीं होता। हम बोलते हैं दस हज़ार रुपये की इनकम। तो जिस भी चीज़ को अलग से यूनिट दे के काउंट करना पड़े वो चीज़ ही अनकाउंटेबल है, चाहे लीटर में दूध हो चाहे किलो में चीनी हो। तो इनकम भी अलग से यूनिट लेगा, इसलिए इसकी वर्ब होगी अनकाउंटेबल के हिसाब से इज। इस केस में मैं प्रोपोर्शन के साथ में इज नाम की वर्ब डालूंगा। फॉर्मूला क्लियर है? चलो फिर से रिवीजन हो जाएगा किसी क्लास में, एक बार दिमाग में बिठाओ, बार बार रिवीजन कराऊंगा जब तक बैठ ना जाए। आज के क्विज में भी आएगा कॉन्सेप्ट। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे वही गलती हुई है। पहली गलती ये कि द नंबर की वर्ब दे दी है वर। अगर अ नंबर ऑफ लिखा होता तब वर ठीक था, द नंबर के साथ में आना चाहिए वॉज। दूसरा, इसी वॉज के लिए या इसी वर के लिए द नंबर के लिए आपने दोज को यहाँ पे यूज़ किया है। अब हमारा आर्टिकल का जो राइटर है द नंबर को प्लूरल बना के चल रहा है। इस केस में इसने क्या कर दिया, प्लूरल के हिसाब से यहाँ पे दोज लगा दिया। दैट दोज वाला फॉर्मूला आप जानते हो, आज आपको करवा नहीं रहा हूँ। बस द नंबर को द नंबर से कंपेयर करना था पिछले सालों के, तो यहाँ पे द नंबर ना लिख करके इसने दोज लिख दिया। द नंबर सिंगुलर है इसलिए यहाँ पे दैट आना चाहिए, दूसरी एरर है ये। चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाओ। आगे कह रहा है जी, regions with the most blocks with critical ground water levels are in Punjab, Haryana, Delhi and western UP. कह रहे हैं वो क्षेत्र, वो रीजन्स जिसमें ज़्यादातर ये ब्लॉक्स हैं, ज़्यादातर ये कुएं हैं जिनमें क्रिटिकल अंडरग्राउंड वाटर के लेवल हैं, ज़मीनी पानी का लेवल बहुत ज़्यादा कम है। कह रहे हैं ये सारे रीजन्स हैं पंजाब में, हरियाणा में, दिल्ली में या वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में। और कह रहे क्यों ऐसा? कह रहे where despite replenishable systems indiscriminate ground water withdrawal has depressed the water table. कह रहे हैं इन रीजन्स की परेशानी ये है कि बावजूद यहाँ पे रिप्लेनिशेबल सिस्टम होने के, ऐसा सिस्टम की बारिश हो रही है, पानी कुएं में जा भी रहा है, रिप्लेनिश हो रहा है, सब कुछ रिफिल हो रहा है। कह रहे हैं बावजूद इसके जो अंधाधुन, जो इनडिस्क्रिमिनेट ग्राउंड वाटर का निकासी है, विड्रॉल है, उसने डिप्रेस कर दिया है पानी की सूची को, वाटर की टेबल को। तो खूब बारिश होने के बावजूद यहाँ पे पानी निकालते ही बहुत है ज़मीन से, इसलिए पानी का जो है लेवल कम होता जा रहा है। अब यहाँ पे स्टेट्स देख लेना, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और यूपी, वेस्टर्न यूपी, जहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत होता है। अब ये जो क्वेश्चन आपसे एक आरसी का पूछा हुआ है, उस क्वेश्चन को आपको यहीं पे सॉल्व करना है। क्वेश्चन देख लेना आरसी का, लास्ट में सॉल्व करवाऊंगा, लेकिन आप बीच में भी सॉल्व कर सकते हो, है ना। आगे बढ़ो, आरसी का क्वेश्चन यहीं पे आएगा एक। इनडिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है जो अंधाधुन हो, जो पर्पसलेस हो, बस किए जा रहे हैं, पानी निकाले जा रहे हैं, फसलों को डालने के लिए भी, नहाने के लिए भी, हर चीज़ के लिए। रिप्लेनिशेबल का मतलब होता है रिन्यूएबल, जिसको बार बार रिफिल किया जा सके। आगे कह रहा है जी, other endangered blocks are in Rajasthan and Gujarat where due to an arid climate ground water recharge itself is limited. कह रहे जी दूसरे जो एरियाज हैं इन चारों को छोड़ दो, तो दूसरी जगह जो ऐसे एंडेंजर्ड ब्लॉक्स हैं, ऐसे कुएं जहाँ पे पानी खत्म हो रहा है, कह रहे वो है राजस्थान में और गुजरात में। एंडेंजर्ड का मतलब है जिनके ऊपर डेंजर आ चुका है, जो खतरे की साय में है, एंडेंजर्ड। तो कह रहा है ऐसे खतरे के साय में जो दूसरे कुएं हैं ना, वो राजस्थान गुजरात में मिलेंगे। और ये वो ऐसे दो प्रदेश हैं, दो ऐसे राज्य हैं जहाँ पे इस वजह से, ड्यू टू, और किस वजह से, एक सूखे मौसम की वजह से, एरिड क्लाइमेट की वजह से ग्राउंड वाटर का जो रिचार्ज है, जो रिप्लेनिशमेंट है, वो इटसेल्फ खुद ही बहुत कम होता है, लिमिटेड या सीमित होता है। कह रहा है and finally parts of Karnataka, Tamil Nadu, Telangana and Andhra Pradesh where due to inherent characteristics of crystalline water storing aquifers ground water availability is low. और कह रहा है अगर आखिर में बात करें तो कुछ हिस्से हैं इन सभी राज्यों के, जहां पे इस वजह से ड्यू टू, और वो वजह क्या है, इनसेपरेबल इनका एक कैरेक्टरिस्टिक है, एक ऐसा विशेषता है, एक गुण है जो इनसेपरेबल या इनहेरेंट है इन राज्यों में, और वो गुण है क्रिस्टलाइन वाटर स्टोरिंग एक्वाफर्स का, वाटर को स्टोर करने वाली मिट्टी की परतों का। एक्वाफर्स क्या होती है, मिट्टी की परतें होती है जिनके नीचे पानी रहता है, इसको आप निकाल नहीं पाओगे सीधे सीधे कुएं से। तो यहाँ पे पानी तो है लेकिन वाटर को स्टोर करने वाली परत के नीचे है। कह रहा है इस फीचर की वजह से, कैरेक्टरिस्टिक की वजह से पीने का पानी, ज़मीनी पानी लो होता है, बहुत कम कुएं से निकलता है। तो तीसरा रीजन इन स्टेट्स का ये वाला है। अब अलग अलग स्टेट्स के अलग अलग रीजन्स आपके दिए गए हैं। अगर मैं आपसे आरसी का क्वेश्चन पूछूं कि गुजरात में पानी के कम होने का क्या रीजन है, तो आप इसको पढ़ोगे और आप बताओगे कि arid climate is the reason behind high level of critical ground water levels, है ना, या लो या critical ground water levels in in Gujarat. तो इस तरीके से सही क्वेश्चन का सही आंसर आपको यहाँ से पढ़ के करना है। सेंटेंस बिल्कुल सिंपल है, दूसरी बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है। ब्लॉक्स की वर्ब है आर, ग्राउंड वाटर की वर्ब है इज, लिमिटेड का मतलब होता है सीमित, एरिड का मतलब है सूखा, जहाँ पे पानी ना पड़ता हो, कैरेक्टरिस्टिक का मतलब होता है गुण, विशेषता, स्पेशलिटी, वर्च्यू, है ना, ये सब इसके फीचर के कैरेक्टरिस्टिक के सिनोनिम है। इसको ट्रेट भी बोलते हैं, ट्रेट, है ना। इनहेरेंट मतलब इनसेपरेबल हो, इंटीग्रल हो, जिसको अलग ना किया जा सके। अब ये जो एंडेंजर्ड वर्ड है ना, इसको एक बार देख लो, इस पे होती है कंफ्यूजन। देखो एक वर्ड है English में एंडेंजर और एक वर्ड है English में एंजेंडर। एंडेंजर का मतलब होता है किसी चीज़ में डेंजर पैदा करना, एंजेंडर का मतलब होता है किसी चीज़ का जेंडर पैदा करना। एंडेंजर का मतलब हो गया किसी चीज़ को खतरे में डालना। डेंजर कब पैदा करोगे? जब किसी चीज़ को खतरे में डालोगे। और उसी से ही एडजेक्टिव बनाया गया एंडेंजर्ड, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा के। ऐसी ब्लॉक्स जो खतरे में पड़े हुए हैं, जिन पे खतरा सर पे मंडरा रहा है। तो ये डेंजर वाला वर्ड जेंडर से अलग है। एंड जेंडर का मतलब होता है किसी चीज़ को प्रोड्यूस करना, प्रोड्यूस करना, ठीक है। और जनरली ये जो वर्ड यूज़ होता है ना, वो यूज़ होता है रिप्रोडक्शन के लिए, बच्चे पैदा करने के लिए। जब आप एक बच्चे को पैदा करते हैं, माँ या माँ और पिता मिलके, तो वो एक्चुअल में प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसको जेंडर दे रहे हैं, है ना। आउट ऑफ थिन एयर आप एक नए इंसान को एक जेंडर दे करके इस वर्ल्ड में लेके आ रहे हो, लड़का या लड़की बना करके, जो भी जेंडर उसको दे रहे हो। तो आपने जब जेंडर किसी को दिया तो आपने प्रोड्यूस किया एक बेबी को, तो वहां से इस वर्ड को उठा के अब कोई भी चीज़ बनाई जाए नए सिरे से, तो उसके लिए एंजेंडर वर्ड को यूज़ करते हैं, ठीक है। इसका आपको हिस्ट्री बता दी इस वर्ड का, कैसे वर्ड को बनाया गया। आज के क्विज में दोनों वर्ड्स के ऊपर कंफ्यूजन मिलेगी आपको, देख लो इनको ध्यान से। चलो आगे कह रहे हैं, हम्म that much more needs to be done to conserve ground water is a foregone conclusion. जब भी सेंटेंस दैट से शुरू हो और उसके बाद में आपको कोई नाउन मिल जाए, दैट तो यहाँ पे हो गया एक प्रोनाउन, इसके बाद में मच मोर नाम का एक और नाउन आपको मिल रहा है, मोर मतलब और ज़्यादा, इसके बाद में कोई दूसरा नाउन नहीं है तो खुद ही ये नाउन है। तो इसका दैट का मतलब उस केस में निकलता है ये बात की, ये बात की। तो कह रहे जी ये बात की कि मच मोर और भी ज़्यादा ज़रूरत है किए जाने की, needs to be done, conserve preserve करने के लिए, बचाने के लिए ज़मीनी पानी को, ग्राउंड वाटर को। कह रहे ये बात ही अपने आप में एक फॉरगॉन कंक्लूजन है, एक ऐसा कंक्लूजन है, एक ऐसा आखिरी, आखिरी जो है ना, अ, फाइनल जो है डिसीजन है जो फॉरगॉन है। फॉरगॉन वर्ड के दो मीनिंग है इंग्लिश में, एक चीज़ जो जा चुकी है पास्ट में वो भी फॉरगॉन है, और दूसरा इसका मतलब होता है जो चीज़ फिक्स्ड हो, सर्टेन हो, इनएविटेबल हो, जो प्री डिस्टाइंड हो, जिसके बारे में हमें पहले से ही पता हो। तो कह रहे कि हमें बहुत कुछ करने की ज़रूरत है ना, ये बात, ये कंक्लूजन हमारे पास पहले से ही है, हम बहुत पहले से इस चीज़ को जानते हैं। तो फॉरगोन का जब पहला वाला मीनिंग यूज़ कर रहे हो सर्टेन या इनएविटेबल वाला, दूसरा मीनिंग इस वर्ड में यूज़ नहीं किया गया। समझ में आ गया? दैट की वर्ब है इज, मच मोर की वर्ब है नीड्स टू बी डन, यहाँ पे पैसिव इन्फिनेटिव है। कह रहे there is no central law governing the use of ground water and various states have their own laws on regulating its extraction. कह रहे जी कोई भी केंद्रीय कानून नहीं है, सेंट्रल लॉ नहीं है, और किस पे वो लॉ जो गवर्न करता हो, नियमित करता हो ज़मीनी पानी के इस्तेमाल को, ग्राउंड वाटर के यूज़ को। कह रहे और अलग-अलग स्टेट्स के खुद के लॉज हैं, हैव देयर ओन लॉज, उनके खुद के लॉज हैं, और रेगुलेट करने पे इसके एक्सट्रैक्शन को, पानी को बाहर निकालने पे, एक्सट्रैक्ट करने पे। कह रहे जो कि लगाए जाते हैं दैट आर डिप्लॉयड, जो कि डिप्लॉय किए जाते हैं rules in a perfunctory manner, एक ऐसे तरीके से जो सरसरी भरा होता है, जो कि बड़ा केयरलेस होता है। तो रूल्स हैं सेंटर के नहीं है, स्टेट्स के अपने हैं, स्टेट्स अपने हिसाब से लगाती है, पानी का खूब दुरुपयोग जो है इंडिया में होता है। सेंट्रल लॉ की वर्ब है इज, वेरियस स्टेट्स की वर्ब है हैव, दैट की वर्ब है आर डिप्लॉयड, दैट आया है ऑन लॉज के लिए। लॉज वो हैं जो डिप्लॉय किए जाते हैं, डिप्लॉय का मतलब होता है किसी चीज़ को काम पे लगाना, है ना, किसी चीज़ को मोबिलाइज करना। देखो लॉज प्लूरल है तो आर लगी है, वो भी आर डिप्लॉयड। परफंक्टरी आप जानते हैं कर्सरी हो, सतही हो, सुपरफिशियल हो, जो केयरलेस हो, हेस्टी हो, जल्दबाजी में किया गया हो, परफंक्टरी है ना, ये वर्ड आप ऑलरेडी देख चुके हैं। कह रहे जी a draft national water policy has recommended a shift in usage from water guzzling crops and prioritising recycled water over fresh water for industrial purposes. कह रहे जी एक ड्राफ्ट नेशनल वाटर पॉलिसी है, ऐसी वाटर पॉलिसी है पूरे देश की जो ड्राफ्ट है, जिसका अभी फाइनल होना बाकी है। कह रहे ये जो पॉलिसी है ना, इसने रिकमेंड किया है एक शिफ्ट को, एक बदलाव को, और किसमें, हमारी यूसेज में, हमारे इस्तेमाल में, और कहाँ से ये इस्तेमाल है, वाटर गजलिंग क्रॉप से, ऐसी फसलों से जो पानी को गजल कर जाती हैं, पी जाती हैं। तो इस पॉलिसी में ये लिखा गया कि पानी को पी जाने वाली क्रॉप्स को वहाँ से बदलाव करो, ऐसी क्रॉप्स को करो ही मत। एंड दूसरा इन्होंने ये रिकमेंड किया है कि प्रायोरिटाइज करो, वरीयता दो, प्रायोरिटी दो रिसाइकल वाटर को, और किसके ऊपर, फ्रेश वाटर के ऊपर, इंडस्ट्रियल पर्पजेज के लिए। धोने करने में, इंडस्ट्री मशीन में रिसाइकल्ड पानी यूज़ कर लो, गंदे पानी को रिसाइकल करके। पीने वाला पानी सिर्फ पीने के लिए यूज़ करो, साफ पानी, कहने का मतलब ये।
चलो, पॉलिसी की वर्ब है हैज़ रिकमेंडेड, दो चीज़ों को रिकमेंड किया गया है, a shift in uses and prioritising recycled water. कह रहे जी water ought not to be considered a free private resource but one whose cost must be measured and borne equitably. कह रहे जी वाटर को नहीं कंसीडर किया जाना चाहिए, ought not to be considered. और क्या नहीं कंसीडर किया जाना चाहिए? एक फ्री और प्राइवेट रिसोर्स, एक ऐसा रिसोर्स जो सबके लिए मुफ्त है और किसी का प्राइवेट है। कह रहा है ऐसा मत समझो ग्राउंड वाटर को, कह रहा है लेकिन इसको क्या समझना है, एक ऐसा रिसोर्स समझना है वन जिस जो कॉस्ट करता है या जिसकी कॉस्ट है मेजर की जानी चाहिए और जिसकी कॉस्ट को सहा जाना चाहिए बराबरी से इक्विटेबली। आगे बात समझ में, पानी को मुफ्त का मत समझो, पानी मुफ्त का नहीं है, आपका प्राइवेट भी नहीं है, पानी सबका है और इसकी कॉस्ट है और सबको बेयर करना है आने वाले टाइम में, ऐसा आप समझोगे तभी काम चलेगा। चलो जी, वाटर की वर्ब है ought not to be considered, ought not to be considered. Ought एक ऐसी मॉडल वर्ब है जो अपने बाद में टू इन्फिनेटिव लेती है, बाकी कोई वर्ब जो है मॉडल वर्ब टू इन्फिनेटिव नहीं लेगी, बेस फॉर्म को लेगी, लेकिन ऑट के साथ में टू फिक्स्ड है। इस पर कॉन्सेप्ट भी बना हुआ है, ऑट के बाद में जब भी नॉट लगाना हो तो वो टू इन्फिनेटिव से पहले आएगा। जैसे one ought to adhere to the law of the land, ought का मतलब है चाहिए, तो किसी भी आदमी को अडहियर टू करना चाहिए, सख्ती से फॉलो करना चाहिए किसी भी देश के कानून को जहां वो रहता है, लॉ ऑफ द लैंड को। तो यहाँ पे ऑट के बाद में टू इन्फिनेटिव आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगला केस देखो, one ought to not violate the law of the land. इस केस में नॉट को मैंने टू वायलेट के बीच में लगा दिया है, जो कि गलत है। नॉट को कभी भी इन्फिनेटिव के बीच में ना लगाएं, इसको यहाँ से निकालें और से पहले रखें और आप बोलें one ought, one ought not to violate, है ना। तो इस फॉर्मूला को याद रखना है, नॉट, नॉट को टू और उसके इन्फिनेटिव के बीच में, बेस फॉर्म के बीच में कभी भी नहीं लगाना। चलो जी, और इसमें कुछ देखने वाला है। कोस्ट की वर्ब है मस्ट बी मेजर्ड, कोस्ट की दूसरी वर्ब है बॉर्न। बॉर्न बना है बेयर से, बेयर मतलब सहना, वी वन, बोर मतलब सहा, वी टू, बोन मतलब सहा गया पास्ट में, परफेक्ट में, वी थ्री, है ना। तो V one, V two, V three, यहाँ पे वी थ्री लगाई गई है, मस्ट बी प्लस में V three, borne equitably, bear मतलब सहना। कह रहे जी while water remains a politically contentious subject in India, the climate crisis should inspire consensus across the political spectrum. कह रहे जी जहां वाटर बना हुआ है, वाटर रिमेन्स एक राजनीतिक तौर पे झगड़े वाला जो है मुद्दा सब्जेक्ट हमारे भारत में, इंडिया में। कंटेंशियस मतलब झगड़े वाला, कंट्रोवर्शियल सब्जेक्ट मतलब मुद्दा। कह रहे जहां ऐसा है वहीं पे हुआ ये कि जो क्लाइमेट क्राइसिस है इसको इंस्पायर करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए आम सहमति को, कंसेंसस को। और कहाँ पे? अक्रॉस द पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम, पूरे पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में। स्पेक्ट्रम मतलब पूरा जो रेंज, और पॉलिटिकल मतलब सियासी। हर पार्टी का इसके ऊपर कंसेंसस और सहमति होना चाहिए। और किस चीज़ के ऊपर? यह सहमति होगी disincentivising wasteful consumption of this precious resource. ये सहमति होगी डिस्करेज करने पे, डिसइंसेंटिवाइज करने पे बर्बादी भरे उपयोग को इस बहुत ही कीमती रिसोर्स के संसाधन के। इस चीज़ पे सब में पार्टीज में कंसेंसस होना जरूरी है। चलिए, वाटर की वर्ब है रिमेन्स, क्लाइमेट क्राइसिस की वर्ब है शुड इंस्पायर, कंसेंसस मतलब यूनानिमिटी, सभी पार्टीज के बीच में अग्रीमेंट। कंटेंशियस का मतलब होता है कंट्रोवर्शियल या झगड़ा करने वाला। ऐसी चीज़ जो झगड़ा करने वाली है वो भी कंटेंशियस है, बेलिजरेंट है वो भी कंटेंशियस है, और ऐसी चीज़ जिसके ऊपर झगड़ा होता है जो कंट्रोवर्शियल है वो भी कंटेंशियस है। तो दोनों मीनिंग ये वर्ड रखता है। चलिए, आर्टिकल बहुत ईजी तो नहीं था, फिर भी इसको नाइन आउट ऑफ टेन अपने देंगे। ओवरऑल अच्छी डिफिकल्टी लेवल थी और वर्ड्स भी काफ़ी अच्छे मिले हैं वोकैब के हमें। अब जल्दी से हमें सॉल्व करना है क्विज को। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा है इनमें से वो कौन सा तरीका नहीं है पानी को सेव करने का। पानी को सेव करने का कौन सा तरीका इस आर्टिकल में नहीं सुझाया गया है। आपको लगता है कि ये सही तरीका नहीं सुझाया गया है, ये नहीं है, ये नहीं है, ध्यान से देखो इसका आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान से देखोगे तो मिलेगा। इसका आंसर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में नीचे जाओ, फर्स्ट जो पिंड कमेंट है ना, उस पिंड कमेंट में इसका आंसर डाला गया है, वहां से जाके चेक कर लेना। सेकंड वाले में पूछा है यूपी में ग्राउंड वाटर के क्रिटिकल लेवल होने का क्या रीजन है, प्राइमरी रीजन क्या है। तो आपको सारे स्टेट्स का रीजन बताया गया, यूपी का रीजन निकाल लो और सही रीजन को यहाँ से चूज करो। फर्स्ट कमेंट में मेरा आंसर है, वहां से मैच कर लेना। थर्ड में आपसे पूछा है एंडेंजर और एंजेंडर में क्या फर्क होता है। दोनों वर्ड्स मैं आपको करवा चुका हूँ, एक जेंडर से बना है, एक डेंजर से बना है, दोनों के मीनिंग आपको बताने हैं, कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। चौथे पांचवें में दो एरर्स मिलेंगी, पहली एरर मिलेगी इसकी वजह से और दूसरी एरर मिलेगी इसकी वजह से। अब एरर्स कहाँ मिलेगी ये आपको चेक करना है, दोनों एरर्स को ढूंढो, इन दोनों कॉन्सेप्ट को लगाओ। सिक्स के अंदर आपसे सिनोनिम पूछा है कर्सरी वर्ड का, परफेक्टरी, परफेक्ट या बेलिजरेंट। ऑलरेडी वर्ड आपको करवा चुके हैं। कर्सरी क्या होता है, जो सतही लेवल का हो, जो छिछला हो, जो ज़्यादा गहराई का ना हो, है ना, केयरलेस हो, तो सही मीनिंग इसका निकाल लो। सेवंथ है वन वर्ड, ऐसी चीज़, ऐसी खाने की चीज़ ईटेबल जो थोड़े वक्त में ख़राब हो जाती है बाहर रखे हुए फ्रिज में, फ्रिज से बाहर ना रखो, फ्रिज में ना रखो तो वो ख़राब ही होगी। तो ऐसी खाने वाली चीज़ को क्या बोलते हैं, ठीक है। तो इसके लिए वन वर्ड है, शुरू में करवा दिया था आपको आर्टिकल के। क्विज बहुत ईजी है, मैं सबके साथ में से एटलीस्ट पाँच मार्क्स को एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट से आंसर को निकालो और मेरे आंसर से अपने आंसर को चेक करके बताओ कितने मार्क्स आपको मिले। मुलाकात होगी कल की क्लास में। कोर्सेज भी ऐप्स पे अवेलेबल हैं, ऐप को डाउनलोड करो, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा है आपका। राइटिंग, एसएससी, बैंकिंग तीनों कोर्सेज अवेलेबल हैं। आज बारह की जगह सोलह महीने की वैलिडिटी मिल रही है राइटिंग, एसएससी और बैंकिंग के वन ईयर कॉम्बो पे। इसका फायदा भी ले सकते हैं आज रात बारह बजे तक, चार महीने की एडिशनल वैलिडिटी है। Until then, signing out.